नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से हम ये जानकारी प्राप्त करेंगे कि भारत देश के 29 राजे और 7 के अंदर सासित प्रदेशों में ऐसे कितने राजे हैं जहां पर द्वीच दनात्मक विदान मंडल है कि ऐसे कितने राजे हैं जहां पर विदान सभा भी है और विदान परिशद भी है जैसे के अंदर की बात करें तो जहां पर संसद में लोक सभा और राजे सभा और राश्पती होता है ठीक वेसे ही राजिस्तर पर विदान सभा विदान परिशद और राजे पाल होता है लेकिन सविदान में ये प्रावधान भी किया गएगी ये जरूरी नहीं है कि परतेक राजे में विदान सभा और विदान परिशद हो संसद में ये एदिनियम पारित किया जाता है कि किस राजे में विदान परिशत बनाई जाएगी और किस राजे में विदान परिशत नहीं बनाई जाएगी यह परतीक राज़े अपने विवेग पर रख सकता है लेकिन वेसंसद में इसके परती रख अपनी मांग रख सकता है कि विदान परिशत का गठन किया जाई यह नहीं ये अलग भी से हैं, लेकिन आपनको ये द्यान रखना है इस वीडियो में कि भारत के ऐसे कितने राजे हैं जापर विदान परीशत का गठन किया गया है तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि जो विदान सभा और विदान परीशत हैं उससे समदित अनुचेथ काईबरी कंप्प्टिशन एक्जाम में पूछ लिया जाता है विदान सभा से समंदित अनुचेद कौन सा है तो अनुचेद 171 है दूसरा है विदान परिशद से समंदित अनुचेद है वो है 171 विदान सभा 111 और विदान परिशद 170 सतर राजे विधान मंदल कैसे बनता है जैसे संसत का निर्माण लोग सभा, राजे सभा और राश्पती ठीक वेज़े वेशे ही परतेक राजे में विधान सभा, विधान परिशद और राजे पाल इनको मिलाकर राजे विधान मंदल का निर्माण क्या जाता है विदान समा से समन्दीत अनुछेद एक्सो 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 अनुचेद 170 विदान परिशत विदान सभा सदसे यानि अधिक्तम विदान सभा सदसे कितने हो सकते हैं बारतियस विदान में प्रावदान मनाया गया है कि अधिक्तम सदसे संक्या विदान सभा के सदस्यों की संक्या कितने हो सकती हैं 500 लेकिन नियून्तम कितने हो सकती है, 60. अब हम इसमें ये क्यूशन बनता है की वर्थमान में सरवादिक विदान começarवा सदर्देशों की संक्या वाला राजे कौन सा है, दोस्तों यह इध्यान रखना है आपको उत्तर परदेश सबसे अधिक विदान सबा सदस्यों वाला राजय है जहाँ पर 403 विदान सबा सदस्यों निर्वाचित किया जाते हैं और उत्तर परदेश ही एक ऐसा राजय है जाहां से लोग सभा सद्द से असी सरवाधिक निर्वाचित के दाते हैं। विदान सभा को लेकर हम बात करें तो सरवाधिक उत्तर परदेश से निर्वाचित होते हैं। दूसरे पस्चिम बंगाल से 200 पिचानों विदान सभा सद्देशे निर्वाचित होते हैं उसके बाद नंबर आता है महराष्ट्र का जहां से 288 विदान सभा सद्देशे निर्वाचित होते हैं दूसरी तरह हम बात करें कि सबसे कम कौन से राजे से निर्वाचित होते हैं, विदान सभा सद्दश्य सबसे कम विदान सद्दश्य वाला राजे कौन सा है, पूडुचेरी, जहां पर तीस सद्दश्यों के निर्वाचित किया दाता है, राजस्तान में विदान सद्दश्य ही जटित की गई है विदान सभा सदस्यों के बाद हम देख बात करते हैं विदान परिश्द विदान परिश्द के कितने सदस्यों होते हैं विदान सभा के जितने सदस्यों होते हैं उसका एक टियाई सदस्य से कम होते हैं यानि एक टियाई से कम सदस्य विदान परिश्द जादाता है कुल विदान सभा सदस्री की संख्या कितने हो सकते हैं एक टीयाई से कम हो सकते हैं यानि विदान सभा के जितने सदस्री होते हैं उसे एक टीयाई कम होते हैं विदान सभा सदस्री नियुन्टम कितने हो सकते हैं 60, विदान सभा के अधिक्तम सदस्य संख्या 500 हो सकती है, लेकिन उत्रप्रदेश ऐसा राजय है, जहां पर सरवादिक सदस्य संख्या निर्वाचित होते हैं, 463, लेकिन आपको ये भी द्यान लखना है कि विदान सभा के नियुन्तम सदस्य वाले राजे, विदान सभा के ल से कहां से होते हैं पूडुचेरी से जहां से 30 सदसे निवराचित होते हैं उसके बाद आता है सिक्किम से निवराचित होते हैं 32 मिजोरम से 40 होते हैं गोवा से भी 40 सदसे होते हैं लेकिन आपको अधिक्तम उत्रप्रदेश से निवराचित होते हैं और निर्मतम कहां से होते ह पूड़ुचेरी से हमारा विसे था भार्थ के दिवस्दनादमक विदान सभा या विदान मंडल वाले राजे इससे पहले आमने विदान परिशद और विदान सभा के बारे में सभिदान के कौन से अनुच्यत में उलेख है सबसे सरवादिक विदान सभासरदश्यों की संक्या वाला राजे और निम्तम विदान सभासरदश्यों वाला राजे कौन से हैं लेकिन हमारा मुख्य विशे समझने का और शेखने का ये था कि भारत के साथ कौन से राजे हैं जहां पर विदान परिस्द का गठन किया गया है दोस्तों वो साथ राजे हैं करनाटक, उतरपरदेश, महाराष्टर, बिहार, जम्मु कस्मीर, पटना, पटना से मतलब हो गया है बिहार, महाराष्टर, जम्मु कस्मीर, आंदरपरदेश, तेलंगाना यह साथ राजे ऐसे हैं जहां पर विदान सभा के साथ साथ विदान परिस्द का गठन किया गया है आंदरपरदेश में पहले से ही है लेकिन तेलंगाना का गठन होने के बाद तेलंगाना में विदान परिस्द का प्रावधान बना हुआ है इस प्रकार से ये साथ राजे हैं तेलंगाना, आंदर प्रदेश, जम्मु कस्मीर, बिहार, महाराष्टर, उतर प्रदेश और करनाटक चलिए हम इसके साथ साथ थोड़ा सा इनके बारे में देन कर लेते हैं परतेक राजे के करनाटक की राजदानी बेंगलोर है, जहांके मुख्य मंत्री का नाम जब 2018 में यहांके विदानसवाद चुनाओ हुए, उस टाइम भाजबा को प्रण बहुमत मिला, बियस यदूरप्पा को लेकिन इनकी सरकार उसी दिन गीर गई बहुमत पास नहीं पाया, इस वज़े से HD कुमार स्वामी कॉंग्रेस और अन्य सदेशने में बहुमत साबित करके करनाटक में सरकार बनाई, तो इस परकार करनाटक के मुख्य मंत्री HD कुमार स्वामी है, यह आपको याद रखना है करनाटक के राजेपाल कौन से है, वजु भाई, और करनाटक की राज़दानी कहाँ पर है, बैंगलोर, हम विदान परिशत सदेशे वाले राजे हैं, उनके साथ साथ थोड़ा थोड़ा उन साथो राजियों के बारे में अध्यन कर लेते हैं, करनाटक विदान सभा सदेश दोनों का गठन किया गया है अगला हमारा देन का राजे है उतर प्रदेश, उतर प्रदेश की राजदानी लखनाव, वहां के मुख्य मंत्री है योगी अधित्यनाथ, उतर प्रदेश में विदान सभा सदेश्य की संक्या 403 है, जो भार देश के जितने राजे हैं, वहां पर विदान सभा सद्देशें में सरवाधिक सद्दसे हैं उतर प्रदेश विदान परिशत सद्दसे की संख्या है 10 और राजेपल सीरी राम नाइक उतर प्रदेश के मुख्य मंत्रिया योगी अधिते नात लोग सभा सद्दसे 80 दोस्तों आपको यह याद रखना है बारत में ज इतने हैं यहां से 31 उसके बार चलते हैं महाराष्ट्र महाराष्ट्र के राजदने मुंबई है यहांके मुख्य मंत्री देवेंदर फड़न विस विदान सभा सद्दसे संख्या 288 लेकिन उतर प्रदेश में 403 महाराष्ट्र में 288 इससे पहले पस्चिम बंगा लेकर एसा था राज़ जहां पर विदान सभा सद्दसे उत्तर प्रदेश के बाद दो दूसरे स्थान पर है 259 में 288 लोगसभा सद्दसे संख्या 48 महाराष्टर के राजय पाल है चन्न मनेरी विदासागर राओ महाराष्टर के मुख्य मंत्री है जब कि मुख्य मंत्री है देवेंदर फड़न्विस अब बात करते हैं बिहार की बिहार की राज़ानी पटना है बिहार विदान सभा सद्धेश्ची सिंख्या 243 बिहार के मुख्य मंत्री नितिश कुमार लोगसभा सद्धेश्ची सिंख्या कितनी है 40 अब बात करते हैं हम जम्मु कस्मीर की जम्मु कस्मीर के मुख्य मंत्री कोन है महबूबा मुफ्ती लेकिन आपको यह याद रखना है कि वर्दमान में वहां पर राष्टपती शासन लगावा है, इसलिए महभूमा-मुखे मंतरी नहीं रही, क्योंकि सारी के सारी सक्तियां लोग सबहा जाती हैं, लेकिन कहने को यह कहता है कि राष्टपती शासन लगा हुआ है. तो जम्मु कस्मीर भी विद्यान सभा सद्देश्यों की संख्या कितनी होती है पिचेतर जम्मु कस्मीर भी विद्यान सभा सद्देश्यों की संख्या कितनी है पिचेतर विद्यान परिशत सद्देश्यों की संख्या 36 विद्यान सभा पिछेट चिंतर विद्यान परिशत 36 लोग सभा सद्यसे संक्या कितनी है साथ और राजे सभा सद्यसे संक्या कितनी है च्यार जम्मु कस्मीर के राजेपाल कोन है जम्मु कस्मीर के राजेपाल है सत्यपाल मली जम्मू कश्मीर के हम बात करें तो यहां थोड़ा सा आपको बता देना चाहेंगे कि लोकसभा सदस्यों की संक्या 530 निर्वाचित के जाते हैं साथ लोकसभा सदस्य जो पाक अधिकरित कश्मीर है वहाँ से निर्वाचित करने अभी तक बारती इत्यास में निर्वाचित नहीं हो सका लेकिन आपको यह याद रखना है कि वर्तमान में कस्मीर से कितने लोगसभा सदे से निर्वाचित किया जाते हैं छे और राजे सभा के लिए च्यार चलिए आगला हमारा अद्यनम् का बिंदू है आन्दरप्रदेश आन्दरप्रदेश से अभी दो जून 2014 को तेलंगाना अलग राजे बना है इसलिए पहले भी आन्दरप्रदेश में विदान सभा और विदान परिशत का गठन किया हुआ था इस परकार तेलंगाना में विदान सभा और विदान पृष्थित का गठन किया गया सबसे पहले हम देखते हैं कि आंधर प्रधिस की राज़ानिक कहां पर है है हेधरावाद और आंधर प्रधिस से लोक सभा सबने से कितने निर्वाचित वोते हैं?」 25 और राजे सबा से 11 ठीक वेसे तेलंगाना के मुख्य मंतरी कौन है देखिए यहां पर आपको यह याद रखना है आंदर परदेश के मुख्य मंतरी Y.S. जगमोहन रेडी जबकि तेलंगाना के हैं के चंदर शेकर राव आंदर परदेश से अलग वोकर बना तेलंगाना जिस जबकि लोग सबाग सत्रा होते हैं और राजे सबाग के लिए साथ होते हैं आंदर परदेश और तेलंगाना के दोनों के मुख्य मंतरी स्विंग्त रूप से कौन है E.S.L. नर्शिमन एसल नर्शीमन अंदरपरदेश और तेलंगाना दोनों के शिंट रूप से राजेपाल है या कारिवाग राजेपाल तेलंगाना के कौन है नर्शीमन या इसा कह सकते हैं तेलंगाना के पर्थम राजेपाल का नाम क्या है एसल नर्शिमन जो अंदरपरदेश और तेलंगाना दोनों राज्यों का कारिवार समाल रखा है अब हम बात करते हैं तेलंगाना में कितने विदान सबसद से चुने जाते हैं 19 और विदान परिशत 40 लोग सबसद 17 राजे सबसाथ तेलंगाना और अंदरपरदेश के राजेपाल है ESL नर्शिमन और तेलंगाना के पर्थम राजेपाल का नाम भी नर्शिमन ही है क्योंकि अभी 2014 में इसका गठन किया है अब आपको दोस्तों साथ ऐसे राजे जहां पर विदान सबा के साथ साथ विदान परिशत का गठन किया गया है लेकिन इसके लिए हम आपको एक ट्रिक बता रहे हैं विदान परिश्द वाले राज्जे कितने हैं साथ हैं साथ कौन-कौन से हैं वो आपको देखना है इसमें सबसे पहले आपको याद रखना है करनाटक उसके बाद उत्रपरदेश फिर महाराष्टर फिर भिहार जम्मुकस्मीर आंदरपरदेश तेलंगाना यह साथ राजे हैं जहां पर विदान परिश्द भी है और विदान सबाई में अब सोट ट्रिक में बताना चाहूंगा एक तो है अब तुम करना जरा अब यानि कि हम किस जरा ऐसे अंदरपरदेश अब तुम करना जरा अब तुम करना जरा इसमें है अब तुम करना जरा से थोटे से व्यक्या करें तो पता चलता है एसे अंदरपरदेश बिहार टी से तेलंगाना अब यू से यू पी मैं से महाराष्टर अब तुम करना करना टक जरा से जरा दूसरी सोट्रीक है तुम भी मजा कर दूसरी ट्रिक क्या बने है तुम भी मजाकर तुम भी मजा कर ट से तेलंगाना यू से यूपी ये भी लिखा गया लेकिन यूपी है भी आई से भिहार तू भी मजा मैं से महाराष्टर जैसे जम्मु कस्मीर ऐसे अंदर परदेश कर से करनाटक तो ये दो ट्रिक थी अब तुम करना जरा और तू भी मजा कर